परिचय प्रकाश एक ऐसी वस्तू है जिससे सब परिचित हैं. यह विभिन सुरोतों से प्राप्थ होता है, जिनमें मुक्य है सूर्य, जिने के लिए जरूरी उर्जा हमें इसी से मिलती है. इसके बिना जैसा की हम चानते ही हैं, जीवन का अस्तित्व संभव ही नहीं है. इस पाठ के अंत में आप निमन करने में सक्षम हो जाएंगे. प्रकाश को परिभाशित करना, प्रकाश की प्रकृति को समझना, साधारण तरपन द्वारा प्रकाश के परावर्तन को समझना, परावर्तन के नियम, वास्तविक और आभासी प्रतिबिंब में अंतर करना प्रकाश एवं प्रकाश के स्रोत उर्जा का वह रूप जो वस्तुओं को देखने में हमारी सहायता करता है प्रकाश कहलाता है प्रकाश सरल रेखा में चलता है ये हमें द्रिश बोध उत्पन्न करता है प्रकाश के दोस्रोत है चमकीली वस्तुओं और गैर चमकीली वस्तुओं चमकीली वस्तुओं वे वस्तुओं जो अपना स्वैम का प्रकाश छोड़ती है चमकीली वस्तुओं कहलाती है जैसे सूर्य, लेंप, मुंबत्ती, इत्यादी गैर चमकीली वस्तुएं वे वस्तुएं जो स्वैम पर पढ़ने वाले प्रकाश को परावर्तित करती हैं गैर चमकीली वस्तुएं कहलाती हैं जैसे चंद्रमा, कुर्सी, मेज, इत्यादी प्रकाश की प्रकृति प्रकाश के परावर्तन, अपुवर्तन, विवर्तन तथा अन्य अनेक पहलुओं के बारे में जानने के लिए प्रकाश के सिध्धान्तों के आधार पर उसकी प्रकृति को समझना होगा प्रकाश की प्रकृति के दो सिध्धान्त हैं प्रकाश का तरंग सिध्धांत तथा प्रकाश का कन सिध्धांत प्रकाश का तरंग सिध्धांत प्रकाश विद्युत चुमिकिये तरंगों पर आधारित होता है, जिन्हें प्रवर्धन के लिए किसी भौतिक माध्यम की आविशक्ता नहीं होती इसके अभी लक्षन चिन हैं विवर्तन, निशकर्ष एवं धुरूवी करण. प्रकाश का कण सिध्धांद प्रकाश ऐसे कणों से निर्मित होता है जो अथियन्त तीवर गती से एक सरल रेखा में चलते हैं. इसके अभिलक्षण चिन हैं परावर्तन और अपुवर्तन। प्रकाश तरंग और कण दोनों के गुण प्रदेशित करता है। प्रकाश का सभाव दोरा होता है। प्रकाश का परावर्तन किसी वस्तों की सतह पर पढ़ने वाली प्रकाश किरणों का वापस भीजा जाना प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। चमकदार सतह वाली वस्तों, खुर्दुरी और धुनली सतह वाली वस्तों के अपेक्षा अधिक प्रकाश परावर्तित करती है। चान्दी प्रकाश की सर्वुत्तम परावर्तक है। सपाठ सतह से परावर्तन। सपाठ दरपन कांच का एक पतला, समतल और चिकना फलक होता है, जिसके एक ओर रजत धातों की चमकीली पर्त चड़ी होती है। इस रजत पर्त को लाल पेंट के द्वारा संदक्षित किया जाता है। आकरिती को समझने के लिए आविशक पदों के अर्थ निमन लिखित है। आपतित किरण प्रकाश की वो किरण जो दरपन की सतह पर पढ़ती है, आपतित किरण कहलाती है। आपतन बिंदू दर्पन पर आपतित किरण जिस बिंदू पर पड़ती है उस बिंदू को आपतन बिंदू कहते हैं परावर्तित किरण दर्पन द्वारा प्रकाश की जिस किरण को वापस भीजा जाता है वह परावर्तित किरण कहलाती है सामानने दर्पण की सतह के आपतन बिंदू पर इस्थित समकून की रेखा को सामानने कहते हैं यह एक ऐसी रेखा है जो दर्पण के आपतन बिंदू पर लंबवत इस्थित होती है पाश्व परिवर्तन पाश्व परिवर्तन जब सम्तल दर्पन के सामने कोई वस्तु रखी जाती है तब वस्तु का दाहिना पाश्व दर्पन के बाई ओर और बाया पाश्व दर्पन के दाहिनी ओर प्रतीत होता है किसी वस्तु के पाश्वों और उसके दर्पन प्रतिबिम्ब का यह परिवर्तन पाश्व परिवर्तन कहलाता है सम्तल दर्पन के संबंध में अभिलक्षन और उप्योग किसी सम्तल दर्पन त्वारा निर्मित प्रतिबिम्ब के अभिलक्षन ऐसा प्रतिबिम्ब आभासी होता है ऐसा प्रतिबिम्ब सीधा होता है प्रतिबिम्ब का आकार वस्तु के आकार जितना ही होता है सम्तल दर्पन द्वारा निर्मित प्रतिबिम्ब दर्पन में पीछे उतनी ही दूरी पर होता है ऐसा प्रतिबिम्ब पाश्व परिवर्तित होता है सम्तल दर्पन के उप्योग इनका उप्योग स्वयम को देखने के लिए किया जाता है इनहें विशिष्ट दुकानों जैसे सुनार की दुकान की अंदरूनी दिवारों पर उन्हें अधिक बड़ा दिखाने के लिए लगाया जाता है सम्तल दर्पनों का प्रयोग परिदर्शी बनाने में किया जाता है इनका प्रयोग वैस्त मार्गों के तीवर मोडों पर दुरखट नाएं रोकने के लिए किया जाता है सम्तल दर्पन के उप्योग सम्तल दर्पन का प्रयोग आइने के तौर पर किया जाता है सम्तल दर्पन का प्रयोग सौर कूकर में किया जाता है सम्तल दर्पन का प्रयोग कैलिडो स्कोप यानी रंगीन कागत से सुन्दर आकरितियां बनाने में प्रयोक्त किया जाने वाला एक खिलोना कहज के टुकडे या छोटे-छोटे मन के बनाने में किया जाता है परावर्तन के नियम परावर्तन का प्रथम नियम आपतित किरण, परावर्तित किरण और सामान्ने ये सब एक एही समतल पर स्थित होते हैं परावर्तन का दूतिय नियम परावर्तन कोण सदैव आपतन कोण के बराबर होता है बिम्ब और प्रतिबिम्ब में अंतर बिम्ब, कोई भी वस्तु जो प्रकाश किरणे उत्सरजित करती है, बिम्ब कहलाती है प्रतिबिम्ब प्रतिबिम्ब एक प्रकाशिक प्रकटन है, जो किसी बिम्ब से उत्सरजित हो रही प्रकाश किरणों के किसी दरपन द्वारा परावर्तित होने से उत्पन्न होता है वास्तविक और आभासी प्रतिबिम्ब में अंतर वास्तविक प्रतिबिम्ब वह प्रतिबिम्ब जिसे दर्पन पर प्राप्ट किया जा सकता है वास्तविक प्रतिबिम्ब कहलाता है उधारण सिनेमा के परदे पर बनने वाला प्रतिबिम्ब यह किसी अवतल दर्पन द्वारा बनता है आभासी प्रतिबिम्ब वे प्रतिबिम्ब जिन्हे परदे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता आभासी प्रतिबिम्ब कहलाते हैं उधारण किसी समतल दर्पण में हमारे चेहरे का प्रतिबिम्ब यह किसी अवतल दर्पण द्वारा बनता है क्या आप जानते हैं? दिखाई देने वाले प्रकाश का तरंग देर्थ 380 से 740 नैनो मीटर के मध्धे होता है और इसकी आवरिती 405 तेरा हर्ट से 790 तेरा हर्ट के मध्धे होती है. प्रकाश जो की फोटोन नामक नन्ने पैकेटों में निकलता और अफशोशित होता है तरंग और कण दोनों के गुण प्रदशित करता है यह गुण तरंग कण दुईविधता कहलाता है. निर्वात में प्रकाश की गती ठीक 29,97,92,458 मीटर प्रतिसेकेंड आगी गई है. प्रकाश उत्पर्ण करने वाली प्रक्रियाएं हैं नगर्णई करण या सिंटिलेशन, इलेक्ट्रो ल्यूमिनिसेंस, ट्राइब बोलियो मिनिसेंस, चेरन कोव विकिरण. प्रकाश उर्जा का ऐसा रूप है, जो हमें वस्तूओं को देखने के योग्ये बनाता है. प्रकाश तरंग और गण दूनों के गुण प्रदशित करता है. इस प्रकार प्रकाश की प्रकृति दोहरी होती है. किसी वस्तूद्वारा उस पर पढ़ने वाली प्रकाश किरणों का वापस भीजा जाना परावर्तन कहलाता है. एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाते समय प्रकाश की दिशा परिवर्तित हो जाने को अपुवर्तन कहते हैं. आपतित किरण द्वारा सामाने के साथ बनाए गए कोण को आपतित कोण कहते हैं. आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है. किसी बिम्ब से आ रही प्रकाश किरणे जब किसी दर्पन से परावर्तित होकर किसी बिंदू पर मिलती हैं तो प्रतिविम्ब बनता है. सम्तल दरपण में किसी बिम्ब के पाश्वों और उसके प्रतिबिम्ब के पलट जाने का प्रभाव पाश्व परिवर्तन कहलाता है